Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सितंबर माह के टॉप 40 करंट अफेयर के एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके आगामी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में संपन्न हुए यूएस ओपन चैंपियनशिप में मेंस सिंगल यानी कि पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो आप सभी जानते हैं पिछले ही महीने यूएस ओपन चैंपियनशिप समाप्त हुई है और इसमें मेंस सिंगल का खिताब जीत लिया है राफेल नडाल ने। और राफेल नडाल किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? यह बिलोंग करते हैं स्पेन से। और नोवाक जोकोविक, इनका नाम भी करंट से रिलेटेड है। और कैसे यह करंट से रिलेटेड है? क्योंकि अभी हाल ही में एटीपी ने एक रैंकिंग जारी की थी, यानी कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशंस, और एटीपी की रैंकिंग में नोवाक जोकोविक पहले स्थान पर थे। और यह किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो नोवाक जोकोविक बिलोंग करते हैं सर्बिया से। और रोजर फेडरर, इनका भी नाम आपको मालूम होना चाहिए, यह बिलोंग करते हैं स्विट्जरलैंड से। और बात यहाँ पर यूएस ओपन की की जा रही है, तो आप सभी जानते हैं एक वर्ष में टेनिस के चार टूर्नामेंट होते हैं और यूएस ओपन सबसे अंतिम में खेला जाता है। यह चौथा और आखिरी टूर्नामेंट है। और यह किस कोर्ट पर खेला जाता है? तो यूएस ओपन खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर। इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2019 में वुमेन सिंगल यानी कि महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो यह जीता है बियांका एंड्रिस्की ने। और यह किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? यह बिलोंग करती है कनाडा से। इनका नाम आपको ज़रूर याद होना चाहिए क्योंकि यह कनाडा की ऐसी पहली प्लेयर बन गई है जिसने यूएस ओपन में यह टाइटल अपने नाम किया है, बियांका एंड्रिस्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा यह कहाँ शुरू की गई है? तो यह शुरू की गई है गुजरात के गांधीनगर में। और गांधीनगर किसका निर्वाचन क्षेत्र है? यह निर्वाचन क्षेत्र है हमारे गृह मंत्री अमित शाह का, और यहीं पर इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी एयरलाइन अपने उड़ान में एकल उपयोग वाले प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाएगी? यह एकल उपयोग क्या है? एकल उपयोग यानी कि सिंगल यूज, जिसका एक बार यूज हो जाए और दोबारा यूज ना हो, ऐसे प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने वाली जो एयरलाइन है उसका नाम है एयर इंडिया। एयर इंडिया की स्थापना कब हुई थी? एयर इंडिया की स्थापना हुई थी 1932 में और तब इसे टाटा एयरलाइंस के रूप में जाना जाता था। और इसका संचालन कब से शुरू हुआ? 1946 से। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? इसका हेडक्वार्टर स्थित है न्यू दिल्ली में। सबसे इंपॉर्टेंट है एयर इंडिया के एमडी का नाम, तो एयर इंडिया के प्रेजेंट टाइम के एमडी हैं अश्विनी लोहानी, इनका नाम आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान ग्रैंड ऑर्डर ऑफ टॉमिस्लेव से सम्मानित किया है? तो यह सम्मानित किए गए हैं क्रोएशिया के द्वारा। तो क्रोएशिया के बारे में जान लेते हैं। क्रोएशिया की कैपिटल क्या है? जाग्रेब। करेंसी क्या है? क्रोएशियन क्रूनो। और कौन सम्मानित किए गए हैं? भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। अक्सर पूछा जाता है कि यह भारत के किस क्रम के राष्ट्रपति हैं, तो रामनाथ कोविंद जी भारत के फोर्टीन्थ क्रम के राष्ट्रपति हैं और यह कानपुर से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएएफ की पहली महिला फ्लाइट कमांडर कौन बनी है? और यह बन गई है सालिजा धामी। आप लोगों को हीना जायसवाल का नाम भी याद होना चाहिए, क्योंकि हीना जायसवाल आईएएफ की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनी है। और अवनी चतुर्वेदी यह भी करंट से रिलेटेड है, क्योंकि अवनी चतुर्वेदी फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला बनी है। और बात यहाँ पर आईएएफ की की जा रही है, यानी कि इंडियन एयरफोर्स, इसकी स्थापना हुई थी 1932 में और आज़ादी से पहले इसे रॉयल इंडियन एयरफोर्स के नाम से भी जाना जाता था। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने व्यापारिक तौर पर 5G मोबाइल नेटवर्क लॉन्च किया है? और यह लॉन्च कर दिया है दक्षिण कोरिया ने। दक्षिण कोरिया के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट कौन है? मून जे इन। और एक चीज अक्सर पूछा जाता है कि उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को विभाजित करने वाली रेखा को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं अड़तीसवीं समांतर रेखा, यानी कि 38 पैरेलल लाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का सबसे ऊंचा साइकिल ट्रैक, यानी कि सबसे ऊंचा स्काई साइकिल ट्रैक भारत में कहाँ बनाया गया है? तो यह बनाया गया है हिमाचल प्रदेश में। और हिमाचल प्रदेश में भी कहाँ? मनाली में। और बात यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की आई है तो यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर। गवर्नर कौन है? अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं बंडारू दत्तात्रेय। इनका नाम आप जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राष्ट्र ने अपना स्पेस कमांड लॉन्च किया है? यह स्पेस कमांड क्या होता है? जैसे कि थल सेना, वायु सेना, जल सेना होती है, उसी तरह यह एक स्पेस कमांड और यह लॉन्च कर दिया है यूएसए ने। अच्छा, इस स्पेस कमांड का नाम क्या है? तो इसका नाम है स्पेस कॉम, जो कि यूएसए के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश अपनी राजधानी स्थानांतरित करेगा? तो यह राजधानी स्थानांतरित हो चुकी है इंडोनेशिया, जिसकी कैपिटल पहले क्या थी? जकार्ता, और अब बदलकर क्या हो गई है? ईस्ट कालीमंतन। जो पहले कैपिटल थी जकार्ता, और इसी जकार्ता में आसियान का हेडक्वार्टर है। आसियान यानी कि association of South East Asian nation, इसका हेडक्वार्टर स्थित है जकार्ता में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जसप्रीत बुमराह टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक दर्ज करने वाले कौन से क्रम के भारतीय बन गए हैं? तो यह बन गए हैं तीसरे क्रम के। और इनसे पहले हरभजन सिंह और इरफान पठान के नाम यह खिताब दर्ज है और तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं जसप्रीत बुमराह। और जसप्रीत बुमराह को इसी वर्ष CEAT international bowler of the year award से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टिक मुक्त बनने वाली पहली बॉलीवुड फ़िल्म कौन सी है? और इस फ़िल्म का नाम है कूली नंबर वन। इसके डायरेक्टर कौन है? तो इस मूवी के डायरेक्टर हैं डेविड धवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा विद्युतीकरण रेल सुरंग इसका उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो इसका उद्घाटन किया गया अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश में। और किसने किया? तो इसका उद्घाटन किया था भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कौशल प्रतियोगिता में पदक पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? और इनका नाम इंपॉर्टेंट है, यह बन गई है श्वेता रतनपुरा। श्वेता रतनपुरा ने कौन सा मेडल जीता? इन्होंने जीता कांस्य पदक, यानी कि ब्रॉन्ज मेडल। और यह प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की गई थी? तो विश्व कौशल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था कजान, रूस में। और बात यहाँ पर स्किल की की जा रही है, यानी कि कौशल की तो आपको मालूम होना चाहिए हमारे स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर यानी कि कौशल विकास मंत्री कौन है? महेंद्र नाथ पांडे। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? चंदौली, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉब लिंचिंग पर रोक लगाने के लिए किस राज्य ने एक बिल पास किया है? और यह बिल पास किया गया है पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता, जो कि हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ की मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी। गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़। और पश्चिम बंगाल की एक योजना है जो कि इंपॉर्टेंट है, ग्रीनरी को बढ़ावा देने के लिए, यानी कि हरियाली को बढ़ावा देने के लिए पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा कुछ समय पहले ही सेव ग्रीन स्टे क्लीन यह योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे प्रतिष्ठित ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? यह सम्मानित किए गए हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। और इन्हें सम्मानित किया किसने है? इन्हें Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा सम्मानित किया गया है। और क्यों सम्मानित किया गया है? तो स्वच्छ भारत अभियान के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। स्वच्छ भारत अभियान जिसकी शुरुआत हुई थी 2 अक्टूबर 2014 से, और अब स्वच्छ भारत का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? सुंदर भारत। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ऑस्कर ऑफ साइंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है इवेंट होराइजन टेलीस्कोप को। और क्यों सम्मानित किया गया है? क्योंकि इवेंट होराइजन टेलीस्कोप ने ब्लैक होल की सबसे पहली बार तस्वीर ली थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किसे डॉटर ऑफ नेशन अवार्ड से सम्मानित किया है? तो यह सम्मानित किया है लता मंगेशकर जी को। और यह भी पूछा जाता है कि लता मंगेशकर जी को भारत रत्न अवार्ड कब मिला था? इन्हें भारत रत्न अवार्ड मिला था 2001 में। हाल ही में विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर यह किस देश ने लॉन्च किया है? तो यह भी हाल ही में लॉन्च किया है रूस के द्वारा। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। करेंसी क्या है? रूबल। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो रूस के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन और प्राइम मिनिस्टर हैं दमेत्री मेदवेदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2019 का थीम क्या था, यानी कि विषय? तो इसकी थीम थी लिटरेसी एंड मल्टीलिंगुअलिज्म, इसकी थीम थी। और प्रोटेक्ट आवर स्पीसीज, यह किसकी थीम थी? तो यह थीम थी विश्व पृथ्वी दिवस की, यानी कि वर्ल्ड अर्थ डे की थीम थी, जो कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। और बीट एयर पोल्यूशन, यह थी विश्व पर्यावरण दिवस की थीम, जो कि मनाया जाता है 5 जून को। और I am and I will, यानी कि मैं हूं और मैं रहूंगा, यह थीम थी कैंसर दिवस की, जो कि कब मनाया जाता है? 4 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीटीआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो यह चुने गए हैं विजय कुमार चोपड़ा, यह अध्यक्ष बने हैं और उपाध्यक्ष बन गए हैं विनीत जैन। पीटीआई यानी कि प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना हुई थी 27 अगस्त 1947 को और इसका हेडक्वार्टर स्थित है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड, इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किए गए हैं अजीम प्रेमजी और अजय बंगा। अजीम प्रेमजी जो कि विप्रो के अध्यक्ष हैं और अजय बंगा जो कि मास्टर कार्ड के सीईओ हैं। इन्हें सम्मानित किया गया है ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड से। और क्यों सम्मानित किया गया है? तो भारत और अमेरिका के बीच में आर्थिक संबंध मजबूत करने के लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और सिद्धार्थ लाल का भी नाम आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि इसी वर्ष इन्हें global entrepreneur of the year से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन दृष्टिबाधितों के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च करेगा? दृष्टिबाधितों यानी कि जो ब्लाइंड लोग हैं उनके लिए मोबाइल ऐप लॉन्च करेगा आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था 1949 में। इसका हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई में। और प्रेजेंट टाइम के आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे गुजरात उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? और यह नियुक्त किए गए हैं न्यायमूर्ति विक्रम नाथ। और बात यहाँ पर गुजरात की की जा रही है तो यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? गुजरात के मुख्यमंत्री है विजय रूपाणी। और विजय रूपाणी ने ही कुछ समय पहले गुजरात के महिसागर जिले में भारत के पहले डायनासोर पार्क का उद्घाटन किया था, ये आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने स्वच्छता ही सेवा 2019 इस पहल का शुभारंभ कहाँ से किया है? तो इसका शुभारंभ किया गया है मथुरा से। और मथुरा किसका निर्वाचन क्षेत्र है? यह निर्वाचन क्षेत्र है हेमा मालिनी जी का। और मथुरा से आप लोगों को क्या याद आता है? इसी वर्ष मथुरा में भारत का पहला एलिफेंट हॉस्पिटल यानी कि हाथी हॉस्पिटल खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रधान सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किए गए हैं पी के सिन्हा यानी कि प्रमोद कुमार सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस स्टेडियम में विराट कोहली पवेलियन स्टैंड बनाया गया है? तो जो अरुण जेटली स्टेडियम है, इसके एक पवेलियन का नाम विराट कोहली के नाम पर रखा गया है और अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में है और इसका नाम पहले क्या था? फिरोज शाह कोटला स्टेडियम। और फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर ही किया गया है Arun Jaitley stadium. Next question है, हाल ही में किस क्रिकेटर को राय स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का चांसलर नियुक्त किया गया है? और यह नियुक्त किए गए हैं कपिल देव। कपिल देव इन्हें हरियाणा हरिकेन के नाम से भी जाना जाता है और इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? तो कपिल देव की ऑटोबायोग्राफी का नाम है स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट. और यदि इनके नाम को हम करंट से रिलेट करें तो कुछ समय पहले ही इन्हें भारत गौरव अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस फिल्म ने सिक्सटी सिक्स राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में 2019 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है? और यह जीत लिया है अंधाधुन ने। और अंधाधुन के डायरेक्टर का नाम क्या है? इनका नाम है श्री राम राघवन। डायरेक्टर का नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा ब्रांड ओप्पो इंडिया की जगह टीम इंडिया का आधिकारिक प्रायोजक बन गया है? और यह बन गया है बायजूस। बायजूस जो कि एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है, इसकी स्थापना हुई थी 2011 में और स्थापना की किसने थी? बायजू रविंद्रन ने। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो बायजूस का हेडक्वार्टर स्थित है बैंगलोर, कर्नाटक में। बैंगलोर जिसे भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, हाल ही में किसे आंध्र प्रदेश का पहला लोकायुक्त नियुक्त किया गया है? और यह नियुक्त किए गए हैं जस्टिस पी लक्ष्मण रेड्डी। और कुछ समय पहले ही मिजोरम ने भी अपना पहला लोकायुक्त नियुक्त किया था सी लाल सावता को। राज्य में होते हैं लोकायुक्त और केंद्र में क्या होते हैं? लोकपाल। और भारत के पहले लोकपाल कौन बने हैं? पीसी घोष यानी कि पिनाकी चंद्र घोष। और डी के जैन का नाम भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी कुछ समय पहले ही बीसीसीआई के पहले लोकपाल बने हैं डी के जैन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बांग्लादेश तटरक्षक द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किए गए हैं के नटराजन। और के नटराजन है कौन? तो यह आईसीजी की यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड के प्रेजेंट टाइम के हेड हैं। आईसीजी की स्थापना कब हुई थी? यानी कि भारतीय तटरक्षक बल, इंडियन कोस्ट गार्ड, इसकी स्थापना हुई थी 1978 में। इसका मुख्यालय स्थित है न्यू दिल्ली में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसका मोटो, तो आईसीजी का मोटो है वयम रक्षामः, और इंग्लिश में कहेंगे तो वी प्रोटेक्ट, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री को डॉक्टर कलाम अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार यानी कि एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित की गई हैं बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम की प्राइम मिनिस्टर, क्या नाम है? शेख हसीना। शेख हसीना जो कि लगातार तीन बार और देखा जाए तो चौथी बार बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर बनी है और उन्हें ही यह अवार्ड दिया गया है। इनका नाम आप याद रखिएगा। बात यहाँ पर बांग्लादेश की आई है तो बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। और ढाका में किसका हेडक्वार्टर है? बिमस्टेक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लोवाकिया जाने वाले पहले भारतीय राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? इनका नाम है रामनाथ कोविंद जी, जो कि स्लोवाकिया जाने वाले पहले भारतीय राष्ट्रपति बने हैं। और बात यहाँ पर स्लोवाकिया की आ रही तो आप करंट से रिलेट करेंगे। अभी हाल ही में कुछ समय पहले स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति भी बनी है, जिनका नाम क्या है? जुजाना कैपिटोवा। स्लोवाकिया की कैपिटल क्या है? ब्राटिस्लावा। करेंसी क्या है? यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2020 टोक्यो ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? और यह बन गई है Vinesh Phogat. 2020 Tokyo Olympic, Tokyo जो कि जापान में है, यहीं पर आयोजित किया जाएगा। और विनेश फोगाट भारत के किस राज्य से बिलोंग करती हैं? यह बिलोंग करती है हरियाणा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एजुकेशन एक्सीलेंस अवार्ड 2019 यह किसे दिया गया? तो इस अवार्ड से सम्मानित किए गए आनंद कुमार। और आनंद कुमार के बारे में आप सभी जानते हैं, यह सुपर थर्टी जो कि पटना का एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है, सुपर थर्टी के ये संस्थापक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय वायुसेना का नया अध्यक्ष बनाया गया है? तो यह बनाए गए हैं आर के एस भदौरिया। और आर के एस भदौरिया किसका स्थान लेंगे? यह स्थान लेंगे बी एस धनोआ का। आर के एस भदौरिया पहले भारतीय वायुसेना के उपाध्यक्ष थे, लेकिन अब बन गए हैं अध्यक्ष। और अब इनकी जगह कौन ले रहे हैं? इनकी जगह ले रहे हैं एच एस अरोड़ा, यानी कि अब उपाध्यक्ष होंगे एच एस अरोड़ा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय फुटबॉल टीम यानी कि फीफा की ताज़ा रैंकिंग में इंडिया की क्या रैंकिंग है? इंडिया की रैंकिंग है 104 फीफा की रैंकिंग में, यानी कि federation international the football association, इसकी स्थापना हुई थी 1904 में और इसका मुख्यालय स्थित है ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके हेड का नाम, क्योंकि इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है। फीफा के प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष है गियानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की ओर से नाइन्टी सेकेंड ऑस्कर अवार्ड के लिए किस फ़िल्म को नॉमिनेट किया गया है? तो यह नॉमिनेट किया गया है गली बॉय को। और गली बॉय से आप लोगों को क्या याद आता है? अभी दक्षिण कोरिया में कुछ समय पहले ही ट्वेंटी थर्ड बुकियान फ़िल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया था, जिसमें गली बॉय को नेट पैक अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि गली बॉय की डायरेक्टर कौन है? जोया अख्तर। नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पत्रकारिता का पहला गौरी लंकेश राष्ट्रीय पुरस्कार यह किसे दिया गया? यह पहला गौरी लंकेश अवार्ड है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, और यह दिया गया है रवीश कुमार को। और रवीश कुमार इन्हें कुछ समय पहले ही रैमन मैग्सेसे अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, और यह एनडीटीवी के संपादक हैं। इनका नाम आप याद रखिएगा। और ये तीनों नाम है, ये तीनों भी पत्रकारिता से रिलेटेड है। स्वाति चतुर्वेदी, इन्हें 2018 में प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित किया गया था। रचना खैर को अभी हाल ही में जर्नलिज्म ऑफ द ईयर के लिए रेड इंक अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और प्रियंका दुबे, इन्हें कुछ समय पहले ही पत्रकारिता के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये चारों नाम आप याद रखिएगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जिस डिटेलिंग के साथ मैंने आपको पढ़ाया है, जिस एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ मैंने आप लोग पढ़ाया है, सेम उसी एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ आप लोगों को सितंबर माह के टॉप 250 यानी कि टॉप 250 एमसीक्यू मिलने वाले हैं। ये PDF के फॉर्म में मिलेगा और यह आप लोगों को परसों यानी कि 3 अक्टूबर को मॉर्निंग के करंट अफेयर की क्लास में मिल जाएगा। इस PDF को Download करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.